मकर संक्रांति की रेसिपी आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो मकर संक्रांति में आप क्या क्या बनाते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा।
तो आज
मैं आपसे मकर संक्रांति की ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो ऑलमोस्ट सभी के यहाँ बनाई जाती है। Hello everyone, welcome back to my channel, मैं हूँ अपर्णा। तो मैंने यहाँ पे ली है कुछ सब्जियाँ। सब्जियों में मैंने बीन्स ली है, गोभी, आलू और गाजर। आप मटर भी ले सकते हैं। और मैंने तीन से चार हरी मिर्चें ली हैं। साथ ही मैंने ली है यहाँ पे मूंग की दाल। तो छिलके वाली मूंग की दाल है। तो आप चाहें तो आप धुली मूंग की दाल ले सकते हैं या फिर छिलके वाली उड़द की दाल या फिर धुली उड़द की दाल, जो भी आपको पसंद है वो आप ले सकते हैं। रेशियो ये रहेगा कि जितने चावल लेने हैं उसकी हमें चौथाई दाल लेनी है। तो यहाँ पे दाल चावल को मैंने मिक्स करके धुल लिया है और करीब दो से तीन मिनट के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया है। तब तक यहाँ गैस पे कुकर रखा है, इसमें ऐड किया है ऑयल। ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है और यहाँ पे आलू और गाजर को मैंने कट कर लिया है। तो आप बहुत ज़्यादा बड़े पीस ना इसके कट करें। तो अभी हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से इसमें बहुत ही ज़्यादा सौंधापन आता है और ये थोड़े से पक भी जाते हैं। तो गाजर आलू को पकने में काफ़ी टाइम लगता है, तो इसलिए हमें इसे पहले ही फ्राई करना है। और बीन्स को भी मैंने इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट किया है और गोभी को भी। तो अभी हमें यहाँ पे इन सारी सब्जियों को बस थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हीट मीडियम रखें और इन्हें बस फटाफट फ्राई कर लें। फ्रेंड्स, aaj ki recipe इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है कि जो भी नहीं खाता होगा ना वो भी मांग मांग के खाएगा ये रेसिपी। तो आज मैं बना रही हूँ खिचड़ी। तो खिचड़ी सभी के यहाँ अलग तरीके से बनाई जाती है, लेकिन मेरा तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। तो आप इस बार इस तरह से खिचड़ी बनाएं जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अभी मैंने सब्जियों को निकाल लिया है और इसी कुकर में हम ऐड करेंगे करीब दो से तीन चम्मच देसी घी। तो आप चाहें तो आप तेल के साथ ही इसे बना सकते हैं, लेकिन देसी घी इसमें ऐड करने से इसका जो स्वाद है कई गुना बढ़ जाता है। तो घी थोड़ा गर्म हो जाएगा ना, तो हम इसमें ऐड करेंगे प्याज, लहसुन और हरी मिर्चें। तो प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है, हरी मिर्चें भी रफली चॉप करके ऐड की हैं। तो दो हरी मिर्चें ऐड की हैं, साथ में ही ऐड करेंगे जीरा। तो इन मसालों को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा इन्हें हमें फ्राई नहीं करना है। फ्रेंड्स, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं और आप मकर संक्रांति पे क्या-क्या बनाते हैं ये भी मुझे ज़रूर बताएं। तो देखिए प्याज भी हमारा लाइट गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो टमाटर को भी रफली चॉप करके ही ऐड करना है और फटाफट हमारी ये रेसिपी बनती है और स्वाद तो आप भूल ही नहीं पाएंगे अगर एक बार बना लेंगे तो। तो बस टमाटर को भी थोड़ी देर के लिए हम सौटे कर लेंगे और जो हमारा चावल दाल थे ना भीग रहे थे उनका हम पानी निकाल देंगे। तो इन्हें मैंने पहले ही करीब तीन से चार बार वॉश कर लिया था। तो अभी हम चावल दाल इसमें ऐड करेंगे और इसको भी इन सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो फ्रेंड्स, मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है कांता जी दिल्ली से, रूप जम्मू से और नारायण सिंह जी हैं देहरादून से। Thank you so much all of you. तो अभी देखिए मैंने जो चावल दाल है ना, इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है और बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए मिक्स कर दीजिए। और अभी हम यहाँ पे ही इसमें नमक डाल देते हैं। तो नमक हमें सारा यहीं पे डालना है। साथ में ही हम कुछ ड्राई मसाले इसमें ऐड करेंगे, जिसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्च पाउडर ली है। तो अब इन मसालों को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इसी के साथ। फ्रेंड्स, ये खिचड़ी की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो अच्छा सा मैंने यहाँ पे एक मिक्स दे दिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे हमारी फ्राइड सब्जियाँ। तो ये सारी सब्जियाँ हम इसी में ऐड करेंगे और आप सोच सकते हैं कि जो ये रेसिपी है कितनी ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी। तो बस सारी सब्जियों को इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो आप इसमें मटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आज मेरे पास मटर नहीं थी तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लग रहा है, लेकिन चलो कोई नहीं। तो आपके पास है तो आप यहाँ पे ज़रूर मटर ऐड करें। तो अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसी रेसिपी के साथ एक और रेसिपी मैं आपसे शेयर करूंगी जिसके बिना ये हमारी जो रेसिपी है ना अधूरी है। तो बस यहाँ पे इसमें पानी ऐड करिए और पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी पतली अच्छी लगती है खिचड़ी तो आप ज़्यादा पानी ऐड कर दें। ज़्यादा मतलब यहाँ पे आप तीन गिलास पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे करीब साढ़े तीन गिलास पानी ऐड किया है क्योंकि मुझे थोड़ी सी लिक्विड ही अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पे अब हम लिड बंद करेंगे और यहाँ पे हमें दो सीटी लेनी है। दो सीटी आ चुकी हैं। तो बस यहाँ पे कुकर का लिड खोलेंगे और प्रेशर आप खुद ही रिलीज होने दें। तो बस यहाँ पे इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अभी हम इसको मिक्स करेंगे। तो हल्के हाथों से मिक्स करें ताकि जो भी इसमें सब्जियां हैं, गोभी वगैरह, वो टूट ना जाएं। तो देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी ये खिचड़ी बनी है। तो अब गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें क्योंकि इसमें मूंग दाल है, ढेर सारी सब्जियां हैं और घी के साथ बनी है। थोड़ा सा घी ऊपर से और ऐड करेंगे। और यहाँ पे लिया है मैंने अचार। तो ये तीन तरह का अचार है, mirch ka achar, आंवले का अचार और gajar muli mirch ka achar. तो तीनों अचार की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, तो आप देख सकते हैं। तो अभी यहाँ पे देखिए मैंने धनिया पत्ती ऊपर से स्प्रिंकल की है और बहुत ही टेम्पटिंग हमारी ये खिचड़ी लग रही है। स्वाद तो आप इसका भूल नहीं पाएंगे अगर एक बार खाएंगे, और बहुत ही हेल्दी है। तो बच्चों को आप ये ज़रूर बना के दें।
और जो भी खिचड़ी नहीं खाते होंगे ना, वो भी ये खिचड़ी मांग मांग के खाएँगे, इतनी ही ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। तो अब मैंने लिया है अचार और आप इसके साथ मूली, मिर्च भी ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप इसमें प्याज लहसुन इसके भी कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं तो। तो प्याज लहसुन को हटा के आप पूरी रेसिपी फॉलो करें, तभी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो बस खाइए इसे और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब देखते हैं अपनी सेकेंड रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने ली है मूली, गाजर और मिर्च। तो इन्हें मैंने करीब एक से डेढ़ घंटे के लिए सुखा लिया था। तो आप इन्हें थोड़ी देर सुखा ज़रूर लें क्योंकि इनका जो मॉइस्चर है ना बिल्कुल भी होना नहीं चाहिए। तो अभी हम इन्हें इस तरह से कट करेंगे। तो गाजर मूली को आप एक ही साइज़ का कट करें, देख रहे हैं। तो यहाँ पे चार मैंने ली हैं गाजर और दो बड़ी बड़ी मूली थी और इतनी सारी ये मिर्चें हैं। तो मिर्चों को भी मैंने डंठल तोड़ लिया है और इस तरह से मिर्चियों को भी हमें सुखा लेना है करीब एक से डेढ़ घंटे के लिए। धूप अच्छी है तो सुखा लीजिए, नहीं धूप है तो आप पंखे की हवा में भी इन्हें छोड़ सकते हैं। पहले धुल के कॉटन कपड़े से पोंछ लीजिए, पंखे की हवा में छोड़ दीजिए थोड़ी देर ताकि इनका बिल्कुल भी पानी सूख जाए। तो मिर्चियों को भी हम इस तरह से कट कर लेंगे और बस ये रेडी है। तो अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। बहुत ही इंस्टेंट ये रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा मैजिक बनती है और खिचड़ी में आप ये रेसिपी ज़रूर बनाएं, एक दिन पहले भी बना सकते हैं। चलिए अब इसे साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं जिसमें धनिया, सरसों, सौंफ और जीरा है, थोड़ी सी मेथी भी है। तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा रोस्ट कर लेंगे, फिर इन्हें हम इस तरह से ग्राइंड कर लेंगे। दरदरा ही ग्राइंड करना है। तो अब मैंने ली है कढ़ाई और कढ़ाई में ऐड करेंगे सरसों का तेल। तो करीब चार चम्मच मैंने तेल ऐड किया है। तेल थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर इसमें कलौंजी ऐड करेंगे, थोड़ी सी हींग जरूर ऐड करें। और जब ये क्रैकल हो जाए तभी यहाँ पे हम ऐड करेंगे मूली, गाजर, क्योंकि जब ये क्रैकल नहीं होंगी यानी कि अच्छे से चटकेंगी नहीं तो इनमें कड़वापन आएगा। तो अच्छे से आप इन्हें फ्राई करें, फिर हम इसमें गाजर, मूली और मिर्च ऐड कर देंगे। तो सारी चीज़ों को ऐड कर दें और अभी हम इसमें एक मिक्स देंगे। तो इन्हें हम थोड़ा सा ऊपर नीचे कर देते हैं। और यहाँ पे जो तेल है ना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना जो भी इसमें मसाले ऐड किए थे ना वो जल जाएंगे। अगर जल गए तो अच्छी खुशबू नहीं आएगी उनकी और कड़वापन आएगा। तो इसीलिए मसाले कम भी फ्राई नहीं हो और जलें भी ना। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्च पाउडर। तो मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें, क्योंकि जैसा आपको तीखा पसंद है वैसा आप इसमें मिर्च ऐड कर सकते हैं। अगर तीखा नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसमें कश्मीरी मिर्च ऐड कर सकते हैं और नमक ऐड कर दें। तो इन मसालों को ऐड करने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे। साथ में ही ऐड करेंगे हम अमचूर पाउडर। तो अमचूर पाउडर हमने खटास के लिए ऐड किया है। तो अच्छे से हम इसको फिर से ऐड करेंगे। तो करीब यहाँ पे एक चम्मच अमचूर पाउडर आपको ऐड करना है।
और इन सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा इस तरह से कुक नहीं करना है, वरना इनकी सब्जियाँ बन जाएंगी, ये बहुत ज़्यादा गल जाएंगी। तो बस थोड़ी देर के लिए हमें अलटना पलटना है और हीट को आप यहाँ पे मीडियम रखें। और थोड़ी देर मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा ग्राइंड किया हुआ मसाला, यानी कि अचारी मसाला। थोड़ी हल्दी ऐड करेंगे क्योंकि हल्दी मुझे थोड़ी कम लग रही थी। तो बस इसको बस तीस सेकंड्स के लिए फिर से मिक्स कर देंगे ताकि जो हल्दी ऐड की है ना अच्छे से पक जाए। तो बस उसके बाद हम इसे गैस से हटा लेंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे करीब एक छोटा चम्मच वाइट विनेगर। वाइट विनेगर से हमारा अचार ख़राब भी नहीं होगा और ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। तो बस इसको मिक्स कर दीजिए और बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट अचार बन चुका है गाजर मूली मिर्च का। और जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे किसी सूखे कांच के कंटेनर में रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। तो आप इसे बनाएं और मकर संक्रांति पे खिचड़ी के साथ इसे एंजॉय करें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही अगर फेसबुक पे देख रहे हैं ये वीडियो तो Facebook page ko follow करें। Thanks for watching.